Hello everyone, global ITI के यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो हम Electronics Mechanic की mcq सीरीज लगा रहे थे और ये ITI 2nd year वालों के लिए है, ये पार्ट 2 है। अब इसके आगे करते हैं हम। तो हमारा 15 तक सवाल हो चुका था, अब हम 16वां सवाल जा रहे हैं शुरू करने। 16वां सवाल कह रहा है how the digital equipment works with the input voltage sample. Input voltage नमूनों के साथ डिजिटल उपकरण कैसे काम करता है। अब एक बात बताओ, डिजिटल की बात हो रही है यहाँ पे, डिजिटल इक्विपमेंट, किसी भी डिजिटल इक्विपमेंट की अगर बात की जाए तो वो डिजिटल इक्विपमेंट करता क्या है? सिंपल सी बात है, एनालॉग होगा नहीं, वो एनालॉग टू डिजिटल ही होगा। तो ये क्या करता है, convert it to binary digit. Wait a second, digital equipment क्या करता है, how the digital equipment works, काम कैसे करता है ये, तो काम ये कैसे करेगा, डिजिट पे करेगा। डिजिट मतलब बाइनरी, बाइनरी का मतलब क्या होता है आप सभी को पता होगा, 0 और 1 की बात की जा रही है यहाँ पे। तो डिजिटल इक्विपमेंट क्या करता है, जो भी उसको सिग्नल दिए जाते हैं उसको वो कन्वर्ट करता है। किसमें कन्वर्ट करता है, बाइनरी नंबर में कन्वर्ट करता है। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा डी, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, जो है convert it to binary number. आगे चलते हैं 17वां क्वेश्चन पे। 17वां क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा, which circuit is used in digital storage oscilloscope DSO to convert the input sample voltage into digital form. अब कह रहा है कि इनपुट सैंपल वोल्टेज हम दे रहे हैं और उसको आउटपुट में डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट कर रहा है। तो इसमें आपको क्या समझ में आ रहा है, इनपुट में हम कोई सिग्नल दे रहे हैं उसको आउटपुट में कन्वर्ट कर रहा है, वो भी डिजिटल फॉर्म में, डिजिटल इंफॉर्मेशन लिए। तो सिंपल सी बात होगी, उसको एनालॉग सिग्नल दिया जा रहा होगा और वो डिजिटल कन्वर्टर डिजिटल सर्किट कन्वर्ट कर दे रहा होगा। तो ये काम कौन करता है, analogue to digital converter circuit, analogue to digital converter circuit ये काम करता है। अब बाकी ऑप्शन भी है तो इसको भी देख लेते हैं। रेक्टिफायर सर्किट, पहला ऑप्शन क्या कह रहा है हमारा, रेक्टिफायर सर्किट। रेक्टिफायर सर्किट आप सभी को पता होगा, उसका एक हम ब्लॉक डायग्राम यहाँ लगा दिए हैं ताकि समझ जाए कि रेक्टिफायर सर्किट दिखता कैसा है। तो इसमें देखो 4 डायोड लगे हुए, लोड लगा हुआ है और ये ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, इसमें एसी इनपुट सप्लाई दी जा रही है और हमारा ये रेक्टिफायर अपना काम कर रहा है। काम ये कैसे कर रहा है आपको पता होगा, एसी दी जाती है उसको डीसी में बदल रहा है, ठीक, ये इसका वेव फॉर्म है। पहला ऑप्शन हो गया, यानी कि ये तो हो ही नहीं सकता मैम। नेक्स्ट है इन्वर्टर सर्किट। तो इन्वर्टर सर्किट में क्या होता है कि हम इसको, जैसे हमारा रेक्टिफायर सर्किट एसी टू डीसी करता है, इन्वर्टर सर्किट डीसी टू एसी करता है। तो ये हमारा उसका ब्लॉक डायग्राम है। हमें लगा एक बार आपको ब्लॉक डायग्राम दिखा देंगे तो आपको समझने में आसानी होगी। तो ये भी कट गया। अब बचा दो ऑप्शन। एलिमिनेशन मेथड हमेशा वर्क करता है एग्जाम में, तो एलिमिनेशन मेथड से दो तो कट गए। अब नेक्स्ट क्या है, डिजिटल टू एनालॉग। हो, ये तो हो ही नहीं सकता क्योंकि भाई हमारा कह रहा है चेंज कर रहा है, किसको कर रहा है, इनपुट जो भी सैंपल दिया जा रहा है उसको डिजिटल फॉर्म में चेंज कर रहा है।
डिजिटल फॉर्म में चेंज कर रहा है। तो सिंपल सी बात है, एनालॉग सिग्नल होगा वही डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट कर रहा होगा, तो analogue to digital converter circuit ही यहाँ यूज होगा। ठीक है, आई होप ये क्लियर हो गया होगा। हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा अठारहवां है और इसमें क्वेश्चन आपका पूछ रहा है which type of waveform is available at pin number nine of function generator IC eight zero three eight. ये तो आपको पूरा रट गया होगा अभी तक, तो फंक्शन जनरेटर IC eight zero three eight और पिन नंबर। कल क्लास में हमने पिन नंबर थ्री, पिन नंबर टू के बारे में पढ़ा था, इसको फिर से रिकॉल कर लेते हैं एक बार। पिन नंबर टू पे क्या आता है? Sine wave. Pin number three पे क्या आता है? Triangle wave. और कल ये वाला क्वेश्चन आया था, ये वाला क्वेश्चन आया था, ये वाला क्वेश्चन भी आया था कि आईसी एट जीरो थ्री एट को क्या कहते हैं, तो हम इसको फंक्शन जनरेटर कहते हैं। अब ये क्वेश्चन पूछ रहा है क्या, किसके बारे में पूछ रहा है? पिन नंबर नाइन। किस पिन नंबर की बात हो रही है? पिन नंबर नाइन की। तो आईसी एट जीरो थ्री एट में पिन नंबर नाइन पे कौन सा वेवफॉर्म मिलता है? तो हमारा कौन सा वेवफॉर्म मिलता है? देखिए यहाँ पे सर्किट में हमने बना रखा है, पिन नंबर नाइन पे हमारा वेवफॉर्म कौन सा है? स्क्वायर वेवफॉर्म मिलता है। तो मैडम ये तो मिलता है पिन नंबर दो पे, ये तो मिलता है हमारा पिन नंबर तीन पे, और ऐसा कोई वेवफॉर्म मिलता ही नहीं है। तो एलिमिनेशन मेथड से हम क्या पता लग रहा है हमें कि इसका आंसर क्या होगा? B option. B option is the right answer which is square wave हम देते हैं कहाँ पे? पिन नंबर नाइन पे। I hope it is clear to all of you. Next हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन उन्नीसवां है, वो कह रहा है what is the type of SMD IC package. ये जो आईसी पैकेज दी हुई है इसकी टाइप क्या है? अब भाई इसके लिए तो हमें पता होना चाहिए सारी आईसी के बारे में, तो हम पहले ऑप्शन देख लेते हैं और ये डायग्राम देख लेते हैं। अब हमको साथ ही साथ सबका फुल फॉर्म पता होना चाहिए। तो इसका फुल फॉर्म क्या होगा? पिन ग्रिड एरे। क्या होगा? Pin grid array. तो ये पीजीए का फुल फॉर्म होगा पिन ग्रिड एरे। नेक्स्ट आता है हमारा टीएसओपी। टीएसओ की एसओपी का फुल फॉर्म क्या होगा? Thin small outline package. और इन दोनों का तो फुल फॉर्म लिखा जानने ही नहीं, क्योंकि फ्लैट पैकेज है। फ्लैट पैकेज का मतलब फ्लैट रहेगा, ये क्वाइट फ्लैट पैकेज है, चौकोर में फ्लैट पैकेज रहेगा प्लास्टिक का, ठीक। अब आगे हम देखते हैं, हम यहाँ कुछ इमेजेस लगा दिए ताकि आपको और अच्छे से क्लियर हो जाए। अब ये डायग्राम आपको दिखा रहा है कि यहाँ पिन लगी हुई है, देखो ये, ये पिन लगे हुए हैं और ये एक आईसी है, ये हमारी एक आईसी है और ये कुछ पिन्स लगे हैं। तो हमारा फुल फॉर्म क्या कह रहा है? Pin grid array. Pin grid array देखो ये उल्टा देखने में ऐसा लगता है पिन ग्रिड है, पिन लगे हुए हैं हमारे ग्रिड पे, और एरे कॉम्बिनेशन होता है कई सारे, जैसे कॉलम और रो का। तो हमारा इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, पिन ग्रिड एरे। इसका ये फिगर दिया हुआ है और आपसे पूछा था कि ये किस चीज का फिगर है, तो हमें पता होना चाहिए ना पीजीए का फुल फॉर्म क्या है, तभी ना हमें पता चलेगा कि ये पिन ग्रिड एरे की बात हो रही है। ये टीएसओपी है जिसका फुल फॉर्म हम दिखा चुके हैं आपको यहाँ पे, थिन स्मॉल आउटलाइन पैकेज, बहुत ही थिन होता है और ये स्मॉल आउटलाइन पैकेज होता है। स्मॉल आउटलाइन पैकेज क्यों कहा गया, क्योंकि ये देखो इसके लीड्स देखो जरा कितने छोटे छोटे हैं, ये एस के फॉर्म में, ये पूरे ऐसे ऐसे भी नहीं जाते हैं, ये एस के फॉर्म में है। जब हम प्लेट पे लगाते हैं तो ये ऐसे चिपके रहते हैं, ये अंदर की तरफ को नहीं जाते हैं। तो ये हो गया थिन आउटलाइन पैकेज। ये हो गया हमारा फ्लैट पैकेज कह लो इसको, या फिर क्वाड फ्लैट पैकेज बोल दो। क्वाड फ्लैट पैकेज या फ्लैट पैकेज का मतलब फ्लैट रहेगा, इसका भी पिन बिल्कुल इसी की तरह होता है, बट ये चौकोर टाइप का होता है और फ्लैट होता है। तो I hope it is clear that PGA का फुल फॉर्म क्या है, पिन ग्रिड एरे, और टीएसओपी का फुल फॉर्म क्या होता है, थिन स्मॉल आउटलाइन पैकेज। ये बहुत ही ज्यादा जरूरी है कि आपको इनका फुल फॉर्म आना चाहिए। एग्जाम में फुल फॉर्म दे देता है या डायग्राम बना के दे देता है, तो अगर आपको फुल फॉर्म याद होगी तो आप इजिली कर ले जाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। क्या कहता है ये question, what is the acceptance acceptable resistance value limit for the ESD wrist strap. उसके पहले क्या जानना जरूरी है कि ये है क्या। भाई ये तो नया वर्ड हमने सुन लिया, हमें तो पता ही नहीं है ये होता क्या है। तो इसको एक इमेज के माध्यम से बहुत अच्छे से समझते हैं। ईएसडी मतलब इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्चार्ज। ईएसडी का भी फुल फॉर्म कहीं मान लो पूछ दिया तो आपको पता होना चाहिए, इलेक्ट्रोस्टैटिक, ओके, इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्चार्ज। पहले तो हमें पता चल गया ईएसडी का फुल फॉर्म। अब रिस्ट स्ट्रैप का मतलब क्या होता है, रिस्ट स्ट्रैप मतलब कलाई, रिस्ट मतलब कलाई, स्ट्रैप मतलब बांधने वाला, कलाई में बांधने वाला कुछ इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्चार्ज के बारे में बात हो रही है। तो यहाँ पे हमें पता कैसे चलेगा इसके बारे में बात हो रही है। तो ये एक ऐसा डिवाइस होता है जिसको हम कलाई में बाँध लेते हैं और इसको बांधने के बाद हम सर्किट पे कोई काम करते हैं तो हमें झटका नहीं महसूस होता है। जब भी हम काम करते हैं कुछ भी शॉक नहीं लगते हैं, तो इसलिए हम इसको यूज करते हैं। ये देखिए इसका इमेज है और ये देखिए इस तरह से इसको हम लगा करके अपनी टेस्टिंग कर सकते हैं और हमें कोई भी नुकसान नहीं होगा। ठीक है, तो I hope आपको पता चल गया हो कि ईएसडी क्या होता है। अब हम बात करते हैं कि इसका रेजिस्टेंस मतलब एक्सेप्टेबल रेजिस्टेंस की अगर बात करें हम अगर हिंदी में बात करें हम, स्वीकार्य प्रतिरोध मतलब कि इसका स्वीकार प्रतिरोध कितना होना चाहिए, तो इसका स्वीकार प्रतिरोध होना चाहिए एक मेगा ओम। ठीक है, कुछ वैल्यूज आपको रटनी होंगी, वैसे रटने की कोई बात नहीं है, आपको समझ में आना चाहिए कि आपको जब झटका लग रहा है तो आपको सहन शक्ति कितनी है, मतलब आपको झटका ना लगे तो कितने दूर तक ये टॉलरेट कर लेगा, बर्दाश्त कर लेगा, झटका आपको नहीं लगने देगा। तो ये है वन मेगा ओम। ठीक, option number C is the right answer. अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिए, फिर वही देखिए एक हमारा एक डायग्राम बन गया। अब ये पूछ रहा है बताओ कौन सी वाली टाइप का है ये, तो what is the type of S M D I C package. पहला ऑप्शन है एलसीसी, दूसरा ऑप्शन है पीएलसीसी, तीसरा है एमएलसीसी और चौथा है टीएसओपी। अब टीएसओपी का फुल फॉर्म हमने बताया है आपको इसके पहले ही, thin small outline package, thin small outline package. और इसका फिगर भी हमने पिछली यहाँ पे ये देखिए, इसका फिगर भी हमने इस वाले पे दिखा दिया है आपको। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। अब एलसीसी क्या है, पीएलसीसी क्या है, एमएलसीसी क्या है, ये सब एलसीसी के ही एडवांस वर्जन है। ठीक है, देखिए अब ये एलसीसी का फुल फॉर्म कैसे याद करेंगे, तो सिंपल सी बात है, आपको यहाँ दिख रहा है ये लीड दिख रही है कि लीड कहीं जा रही है, कहीं अंदर घुस रही है, मतलब अगर आप पीसीबी पे लगाओगे तो ये जाएगा नहीं ना, तो इसलिए इसका नाम एलसीसी है। LCC full form leadless chip carrier, ठीक है, लीडलेस चिप कैरियर। अब पीएलसीसी का फुल फॉर्म क्या होगा, plastic leadless chip carrier. Plastic leadless chip carrier को हम पीएलसीसी बोलते हैं और लीडलेस चिप कैरियर को हम एलसीसी बोलते हैं। देखने में ये कुछ ऊपर से इस तरह से इसका डायग्राम होगा, और अगर इसका पिन डायग्राम देखा जाए अच्छे से क्लियर करने के लिए तो इसकी जो लीड्स होती है ना, इसकी लीड्स अंदर की तरफ नहीं होती है, ये बिना लीड के कहलाते हैं, तो इसलिए इनका नाम क्या है, लीडलेस चिप कैरियर। अब नेक्स्ट है एमएलसीसी, तो इसका भी फुल फॉर्म जानना जरूरी है, तो multi layer ceramic, ceramic chip, C H I P, chip.
ठीक, तो सबका फुल फॉर्म जान लिया हमने। पहला है एलसीसी, जिसका फुल फॉर्म है लीडलेस चिप कैरियर, दूसरा है प्लास्टिक लीडलेस चिप कैरियर, तीसरा है MLCC multi layer ceramic chip carrier, next है टीएसओपी, जिसका फिगर हमने पहले देख लिया है, थिन स्मॉल आउटलाइन पैकेज। अब आप कहोगे कि मैंने इसका तीनों का अलग अलग पिक्चर क्यों नहीं, क्योंकि ये लगभग सेम होते हैं। देखो इसमें ना लीडलेस चिप कैरियर तो लीडलेस चिप कैरियर तो सब में सेम है, तो सब में लीड नहीं होंगे, कुछ इसके जो वर्क होंगे जैसे प्लास्टिक के होंगे, कुछ हमारा मल्टी लेयर्ड सेरेमिक से बना होगा। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है what is the power rating of soldering iron used in electrical and electronic workshop. ध्यान सुनिएगा, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक बोथ बोला, अगर इलेक्ट्रॉनिक बोलता तो भी हम मान सकते थे, लेकिन सिंपल सी बात है, अगर सोल्डरिंग आयरन की बात हो रही है तो उसका वोल्टेज कम ही होगा, क्योंकि हम उससे इलेक्ट्रॉनिक वर्क करते हैं। तो अगर हिंदी में क्वेश्चन पढ़ा जाए तो इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स काम में उपयोग किए जाने वाले टाका लगाने वाले सोल्डरिंग आयरन की शक्ति रेटिंग क्या होती है। तो ये तो आप बहुत आग बंद करके लगा सकते हैं, सबसे कम रेटिंग वाले सोल्डरिंग आयरन हम यूज करते हैं ताकि अच्छे से सोल्डरिंग हमारी हो जाए और कोई दिक्कत भी ना हो। तो 15 टू 35 वॉट्स के हमारे सोल्डरिंग आयरन होते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, what is the full form of abbreviation PGA. देखिए हमने उस समय आपको एक क्वेश्चन पीछे था उसमें बताया था पीजीए का फुल फॉर्म। तो पीजीए का फुल फॉर्म क्या होता है, pin grid array. Option number B is right answer. और यहाँ पे देखिए हमने एक पिक्चर भी लगा दी है पिन ग्रिड एरे की, जो पिछले क्वेश्चन में भी थी। तो पिन ग्रिड एरे देखने में कैसा होता है ओरिजिनल में, वो ऐसा होता है, और इसका फुल फॉर्म होगा पिन ग्रिड एरे। अब आप कहोगे कि एलिमिनेशन मेथड भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो पॉपुलर ग्रिड एरे ये तो कभी सुना ही नहीं होगा, ठीक। परफेक्ट ग्रिड एरे ये भी कोई मतलब नहीं रखता है, और पैकेज ग्रिड एरे ये भी कोई मतलब नहीं रखता। तो सिंपल सी बात है, पिन ग्रिड एरे ही ऑप्शन होगा जिसमें पिन बाहर की तरफ को निकले रहे हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है question number 24, which type of hot air pencil tips is used in SMD soldering. SMD soldering में, एसएमडी सोल्डरिंग में, एसएमडी सोल्डरिंग में किस प्रकार की गर्म हवा पेंसिल टिप, पेंसिल टिप का उपयोग किया जाता है? तो जब हम सोल्डरिंग की बात कर रहे हैं तो सोल्डरिंग आयरन यूज होगा ही होगा। अब किस टाइप की सोल्डरिंग हो रही है, एसएमडी। अब एसएमडी सोल्डरिंग हो रही है तो बहुत बारीक सोल्डरिंग हो रही होगी, तो उसके टिप का भी बहुत ध्यान रखना होगा हमें, ठीक। तो अब ये पेंसिल टिप, उसकी जो टिपें होती है वो पेंसिल टाइप की होती है। अब इसमें कई टाइप की होती है, ये एक फिगर बना दिया है और आपसे पूछ रहा है ये कि ये कौन से टाइप का पेंसिल ग्रिड एरे सॉरी पेंसिल टिप है, तो इसको आपको दिख रहा है एंगल टाइप बना रहा है, एंगल कर्व है और एंगल है, तो हम यहाँ कहेंगे angle type pencil tip, soldering iron angle type pencil tip है ये। अब कुछ और टाइप देख लेते हैं। पॉपुलर ओवल, पॉपुलर ओवल ये मैक्सिमम यूज होता है हमारा tip, pencil tip soldering iron के लिए। नेक्स्ट है फैन टाइप, ये आगे से ना थोड़ा फैन टाइप के बने होते हैं, जो आगे से थोड़े फ्लैट होते हैं, ठीक। नेक्स्ट है राउंड टाइप, ये आगे से राउंड टाइप के होंगे, जैसे बहुत पतली सोल्डरिंग करनी होगी ये उसमें यूज होंगे, ठीक, ये राउंड टाइप के। ये है नेक्स्ट एंगल टाइप, जो कि आपके प्रश्न में पूछा गया है ये कौन से टाइप का है सोल्डरिंग टिप, तो ये हमारा एंगल टाइप। देखिए यहाँ भी डायग्राम बना हुआ है और इसमें भी डायग्राम बन करके आपसे पूछा गया है कौन से टाइप का, तो option C is correct answer for this question. Next है फाइन जेड, ये बहुत ही फाइन बारीक होती है और इसका आगे से कुछ इस तरह से डिजाइन बना होता है, ठीक है। तो आपको ये याद रखना होगा कि ये कैसे देखने में लगते, ताकि इमेज रख दिमाग में रखोगे तो सब चीज याद ही रहेंगी, तो क्वेश्चन सॉल्व करने में भी इजी रहेगा। ये एंगल टाइप है भाई, ये राउंड टाइप का आगे से है, आगे से ये राउंड टाइप का हल्का सा राउंड टाइप का होता है, ठीक। ये फैन टाइप का होता है और ये हमारा फाइन, फाइन बिल्कुल फाइन टाइप का होता है, ठीक है। होप समझ में आ गया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, What is the range of temperature setting on soldering workstation for soldering SMD IC? Soldering SMD IC, soldering SMD IC के लिए soldering work station, soldering work station पर तापमान सेटिंग की सीमा क्या होती है? सोल्डरिंग वर्क स्टेशन क्या होता है, एक सोल, जैसे सोल्डरिंग आयरन होता है ना, वैसे उसी टाइप का पूरा एक सिस्टम होता है, उसी को हम कहते हैं सोल्डरिंग वर्क स्टेशन, ठीक। अब हमें क्या करना है, सोल्डरिंग करनी है और एसएमडी आईसी की सोल्डरिंग करनी है और इसके वर्क स्टेशन की बात कर रहा है, तो इसका टेम्परेचर कितना होता है, तो टेम्परेचर नोट करिएगा, इसका 250 डिग्री सेल्सियस टू 280 डिग्री सेल्सियस। तो ये चीज आपको याद करनी पड़ेगी, ये तो आपको याद करनी ही पड़ेगी कि 250 डिग्री से लेकर 280 डिग्री तक होता है। तो option C is the right answer for, किस लिए सही आंसर है ये, एसएमडी सोल्डरिंग होती है तो working station, soldering work station का टेम्परेचर पूछा जा रहा है, किसका, soldering work station SMD soldering, soldering work station किसके लिए, एसएमडी सोल्डरिंग के लिए।
तो क्या है? 250 से 280। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डी सोल्डरिंग ब्रेड पीसीबी पर जोड़ से पिघला हुआ फ्लक्स कैसे निकालता है? सिंपल सा क्वेश्चन पूछ रहा है कि फ्लक्स कैसे निकाला जाए, या फिर सोल्डरिंग पे अगर कोई चीज चिपक गई है, कोई चीज का कंपोनेंट चिपका हुआ है, हमें उसे वापस से निकालना है, डी सोल्डर करना है, ठीक। How does the desoldering braid remove the molten solder from the joint on the PCB? PCB पे मोल्टेन सोल्डर लग गया है, उसे हमें ज्वाइंट से निकालना है, तो ये कैसे निकलेगा? सबसे पहले हम देखते हैं कि तरीके क्या क्या है। By heating the joint, elimination method यहाँ यूज करते हैं। बाय हीटिंग द ज्वाइंट, अब जोड़ को गर्म करोगे तो वो टूट जाएगा या पिघल जाएगा, तो हम ये वाला ऑप्शन तो कैंसिल ही कर देते हैं। नेक्स्ट आता है by hardening the solder. Solder को हार्ड करो, नहीं हार्डनिंग प्रोसेस तो कर ही नहीं सकते हम, सख्त करके कभी निकलेगा क्या। नेक्स्ट होता है by increasing the temperature. Temperature बढ़ाने से सोल्डर कंपोनेंट खराब हो जाएँगे, ठीक। तो बचा क्या, बाय कैपिलरी एक्शन, यानी ऑप्शन ए सही आंसर है। बट हम इसको थोड़ा एक्सप्लेन भी कर लेते हैं कि कैसे होता है, हम समझ में आना चाहिए ना कैपिलरी एक्शन होता क्या है। तो यहाँ एक इमेज बनाई है हमने, इसमें लिखा है हीट अप सोल्डरिंग आयरन। सबसे पहले क्या करना होता है, सोल्डरिंग आयरन को हम गर्म करेंगे, ठीक। उसके बाद place super wick on the solder, एक पत्ती होती है उसको हम सोल्डर ब्रेड पर रखेंगे, ठीक है। ये छोटे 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 होते हैं, इनको होल बनाना होता है। जैसे ये एक पीसीबी है, इस पे होल बनाना है, तो पहले से थोड़े ना होल बना हुआ आता है, कंपनीज होल बनाती हैं जब हमें कंपोनेंट्स में डालने होते हैं। तो इस ब्रेड, ये इसको कहते हैं ब्रेड, ये जो ये पत्ती है इसको कहते हैं ब्रेड, जिसको हम कहते हैं ना ब्रेड बोर्ड या पीसीबी। ये ब्रेड है हमारा और ये होल टाइप है, ठीक। पहले सोल्डरिंग आयरन को गर्म करेंगे, फिर इसके ऊपर हम इस ब्रेड को रख देंगे और इसे गर्म करके इसके ऊपर छेद हो जाएगा, तो फिर ये हमारे गोल गोल बन जाते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं, कैपिलरी एक्शन। क्या कहते हैं, कैपिलरी एक्शन। फिर से एक बार रिकॉल कर देते हैं, हीटिंग प्रोसेस नहीं होगा, हार्डनिंग प्रोसेस नहीं होगा, टेम्परेचर बढ़ाने से होल नहीं बनते हैं। होल बनाना है, सोल्डरिंग आयरन गर्म करो, ब्रेड रखो और उसके बाद उस पर सोल्डरिंग आयरन लगा दो, तो हमारा क्या हो जाएगा, कैपिलरी एक्शन। इसके एक्शन को क्या कहते हैं, कैपिलरी एक्शन। होप समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं, अगला सवाल क्या कहता है, which method is effective to control ESD during manufacturing the device. उपकरणों के निर्माण के दौरान ईएसडी को नियंत्रित करने के लिए कौन सी विधि अपनाई जाती है? देखो बहुत आसान है, बहुत ज्यादा आसान है, क्योंकि ऑप्शन बहुत आसान है इसमें। हम इसमें एलिमिनेशन मेथड से पहले समझाते हैं। क्या किसी चीज को बनाने के लिए हमें हेलमेट की जरूरत पड़ेगी? नहीं, प्लांट की बात थोड़ी ना, मेथड, मेथड पूछ रहा है, method is effective to control ESD.
ईएसडी देखो फिर से नाम आ गया, इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्चार्ज को कंट्रोल करने की बात हो रही है। किसको कंट्रोल करने की बात हो रही है? इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्चार्ज को। मैन्युफैक्चरिंग डिवाइस, डिवाइस को बनाना हो, ये हम जब पीसीबी वगैरह बनाते हैं या कोई डिवाइस बना रहे हैं, जैसे कैपेसिटर, रजिस्टर, ये सब बना रहे हैं हम अगर, तो उस डिवाइसेस को बनाने के लिए जो ईएसडी होता है उसको कंट्रोल करने के लिए हम क्या करते हैं, कौन सा मेथड यूज करते हैं? तो ये हेलमेट, हेलमेट कोई मेथड है? नहीं, हेलमेट कोई मेथड ही नहीं है। तो सिंपल सी बात है, एलिमिनेशन मेथड, मैम एक यूज हेलमेट कट गया। नेक्स्ट आते हैं use metal chain. Metal chain use करके ईएसडी से कैसे बचा जा सकता है? इसे तो शॉक लग सकता है ना, तो ये भी क्रॉस। तो दो तो एलिमिनेट हो गए। अब आगे बढ़ते हैं, इसको छोड़ते हैं हम, इसको एलिमिनेट करते हैं पहले। यूज टेबल, क्या टेबल यूज करके कहीं एलिमिनेट वो कर सकते हैं क्या? कंट्रोल ईएसडी, ईएसडी कंट्रोल करना है और डिवाइस बना रहे हैं तो टेबल से क्या लेना देना है, कोई मतलब ही नहीं है यहाँ पे, तो ऑप्शन ही गलत दे रखा है तीनों। तो एलिमिनेशन मेथड से अगर देखा जाए तो ये तीनों गलत हैं। तो बचा क्या? सी ऑप्शन। तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, यूज ईएसडी रिस्ट स्ट्रैप। अब हम आते हैं नॉर्मल, ये मैंने पहले भी आपको दिखाया है, पहले वाले क्वेश्चन में ईएसडी के बारे में पहले बताया कि ईएसडी होता क्या है और रिस्ट स्ट्रैप क्या होता है, उसका काम क्या होता है। तो जब भी हम कोई भी कंपोनेंट पे काम करते हैं, कोई भी सर्किट पे काम करते हैं, तो ईएसडी यूज कर लेते हैं ताकि ये शॉक प्रूफ रहे। ओके, शॉक प्रूफ रहे, इसलिए हम क्या कह रहे हैं यहाँ पे, यूज ईएसडी रिस्ट स्ट्रैप। यहाँ क्या लिखा है, कंट्रोल ईएसडी। ईएसडी को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, कंट्रोल मतलब शॉक प्रूफ होने से कैसे बचा सकते हैं, शॉक होने से कैसे बचा सकते हैं, तो ईएसडी रिस्ट स्ट्रैप पहन लेंगे, हमें शॉक लगेगा ही नहीं, तो हम कंट्रोल हो गए, ईएसडी को कंट्रोल कर लिया हमने। ठीक, I think it is clear. तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, which technology is used to place the component directly on the printed circuit board. मुद्रित सर्किट बोर्ड पर घटकों को सीधा रखने के लिए किस तकनीक का उपयोग किया जाता है? मतलब जो भी हम कंपोनेंट डायरेक्टली खड़ा करते हैं पीसीबी पे, मान लेते हैं पीसीबी, विच टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है, टेक्नोलॉजी, किस लिए, component directly on the printed circuit board, PCB. ये चीज याद रखो, पीसीबी का फुल फॉर्म क्या होता है, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। तो प्रिंटेड सर्किट बोर्ड पर कंपोनेंट को डायरेक्टली माउंट करने के लिए कौन सी टेक्नोलॉजी यूज की जाती है, तो कौन सी टेक्नोलॉजी यूज की जाती है, सरफेस माउंट टेक्नोलॉजी। कौन सी टेक्नोलॉजी, सरफेस माउंट टेक्नोलॉजी। अब इसको समझते कैसे, देखो एक फिगर बना हुआ है यहाँ पे, ये रही हमारी पीसीबी बड़ी सी, इस पे कोई कंपोनेंट रखना है हमें, ठीक, यहाँ सोल्डर लगाया हमने और यहाँ पे कंपोनेंट का कांटेक्ट, कंपोनेंट का कांटेक्ट मतलब जैसे ये हमारा एक कैपेसिटर है, इसके जो दल-, दो लेग्स निकलेंगे ना, ये हमारा कंपोनेंट कॉन्टेंट, कांटेक्ट होता है, ठीक, जो कि पीसीबी में जाता है होल के अंदर, और यहाँ सोल्डरिंग कर देते हैं हम, मतलब यहाँ पे और यहाँ पे सोल्डरिंग कर देते हैं, और ये हमारा पीसीबी। तो सिंपल सी बात है, कौन सी ये टेक्नोलॉजी, इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे सरफेस माउंट टेक्नोलॉजी। हिंदी में भी लिखा है भूतल माउंट टेक्नोलॉजी प्रौद्योगिकी, बट ये ज्यादा इजी पड़ता है क्योंकि एसएमडी की बात हो रही है, यहाँ पीसीबी पे माउंट टेक्नोलॉजी की बात हो रही है, तो surface mount technology. Solder mount technology कोई टेक्नोलॉजी नहीं है, सोल्डरिंग और डिसोल्डरिंग अलग चीज है, ये टेक्नोलॉजी नहीं है, एलिमिनेशन मेथड से ये कट गया। नेक्स्ट ऑप्शन है सेफ्टी मेथड टेक्नोलॉजी, सेफ्टी के रिलेटेड कोई भी टेक्नोलॉजी नहीं है, ये भी ऑप्शन गलत गया। सिलिकॉन मल्टी लेयर टेक्नोलॉजी, ये भी ऑप्शन एलिमिनेट मेथड से हम हटा सकते हैं। तो सिंपल सी बात है, जब आपको थोड़ा कंफ्यूजन रहे तो आप एलिमिनेशन मेथड वेरी इजीली लगा सकते हो। अगर आपको चीजें क्लियर हैं तो ऑब्वियस सी बात है आपको आंसर पता होगा कि सरफेस, सरफेस माउंट टेक्नोलॉजी ही उपयोग में लाई जाती है किसी भी कंपोनेंट को पीसीबी पर माउंट करने के लिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है what is the name of the device. देखो इसका पहले जिक्र हुआ था, ये क्या है, एक ये सर्किट बनी हुई है, एक डिवाइस बना हुआ है। अब इस डिवाइस का नाम आपको बताना है। तो ये कौन सी डिवाइस है हमें हमारी, ये है एसएमडी वर्क स्टेशन। इसके पहले हमने बताया था वर्क स्टेशन के बारे में कि सोल्डरिंग डिसोल्डरिंग के लिए एक पूरा सिस्टम यूज किया जाता है। ये वही सिस्टम है, देखो ये वही सिस्टम है, ये वही सिस्टम है जो सोल्डरिंग के लिए यूज किया जाता है। तो उसको हम क्या कहते हैं, SMD work station. Signal generator हो ही नहीं सकता, सिग्नल जनरेटर आपको पता है कि फंक्शन जनरेटर को ही सिग्नल जनरेटर कहते हैं, उसका हमने पिछली क्लास में बात किया था। माइक्रो कंट्रोलर एक चिप होती है, तो ये चिप तो लग नहीं रही है कहीं से, तो ये भी एलिमिनेशन, ये भी एलिमिनेशन, और इंसुलेशन टेस्टर, टेस्टर तो ये लग ही नहीं रहा कहीं से भी, तो बचा क्या एसएमडी वर्क स्टेशन। तो option C is the right answer by the elimination method भी, और हमें देख करके भी पता चल रहा है कि ये क्या है, एसएमडी वर्क स्टेशन है। और आज का आखिरी सवाल ये है, what is the name of SMD tool. ये जो टूल बना हुआ है इसका नाम बताना है हमें। अब देखो ऑप्शन देखते हैं पहले, 90 degree former tool, mount coal magnifier, heated tweezer और सोल्डरिंग पंप। तो सोल्ड हम पहले स्टार्टिंग से देखते हैं। 90 डिग्री फॉर्मल टूल, ये 90 डिग्री फॉर्मल टूल करता क्या है पहले ये हमें पता होना चाहिए। तो जितनी भी हमारी, जैसे मान लो कोई भी आईसी है हमारी, इसकी अगर लेग्स टेढ़ी हो गई, कोई लेग्स टेढ़ी हो गई या सीधा है, लेग्स टेढ़ा हो चाहे सीधा हो चाहे जैसा भी हो, हमें उसको क्या करना है, 90 डिग्री के फॉर्म में लाना है। 90 डिग्री के फॉर्म में लाना है तो हम किसका उपयोग करते हैं, 90 डिग्री फॉर्मिंग टूल का। तो ये कुछ इस तरह से देखने में होता है और कुछ इस तरह से हमारे कंपोनेंट के लेग्स को 90 डिग्री झुका देता है, और कई जगह हमें ऐसे ही लगाना होता है 90 डिग्री में झुके को, इसलिए हम किसका यूज करते हैं, 90 डिग्री फॉर्मिंग टूल। देखो सिंपल देखने से पता चल रहा है 90 डिग्री फॉर्मल टूल यानी 90 डिग्री पे ये लेफ्ट करेगा। नेक्स्ट है मोनोकॉल मैग्नीफायर। मैग्नीफायर से मतलब पता चल रहा होगा आवर्धक कि क्या होता है, मैग्नीफाइंग ग्लास देखा है ना लैब में, बारहवीं बारहवीं में देखा होगा। तो ये हमारा है मैग्नीफाइंग ग्लास। इससे क्या होता है, इससे क्या होता है आपको आप कोई भी चीज, कोई भी कंपोनेंट बहुत छोटा है, अगर उसको देखना है आपको तो खुली आंखों से नहीं देख सकते, तो आप मैग्नीफायर का यूज करेंगे। तो ये एक मैग्नीफायर ग्लास है। नेक्स्ट है, ये इसको क्या कहते हैं, मोनोकॉल मैग्नीफायर, क्योंकि सिर्फ एक ही रहता है, एक आंख में लगा करके आप इसको देख सकते हैं। आते हैं नेक्स्ट हमारा हीटेड ट्वीजर। हीटेड ट्वीजर क्यों कहा गया? देखो ये ट्वीजर ही है, ये एक प्रकार का ट्वीजर ही है। ट्वीजर आपने देखा होगा कुछ इस तरह से ही होता है, तो ये ट्वीजर है। ये हीटेड ट्वीजर क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि ये हीट भी करता है, हीट करके अपना काम करता है। कोई कंपोनेंट पकड़ के निकालना होता है तो हम इसका यूज करते हैं, और ये कुछ देखने में इस तरह से होता है। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी सही जवाब है, और ये क्या है? हीटेड ट्वीजर है। अगला ऑप्शन क्या है? सोल्डरिंग पंप। सोल्डरिंग पंप आप सभी ने देखा होगा, ये डीसोल्डर करने के लिए यूज होता है। कहीं सोल्डर लगा हुआ है और हमें वो कंपोनेंट वहां से निकालना है तो हम उसे गर्म करके इसको रख करके पंप की तरह ही काम करता है, और वो देखने में कुछ इस तरह से लगता है। इसको हम डीसोल्डरिंग पंप कहते हैं, एग्जैक्ट कर लेता है। तो ये हमारा सोल्डरिंग पंप है, ये मैग्नीफायर है, और ये हमारा 90 डिग्री फॉर्मिंग टूल है। और ये रहा हमारा ट्वीजर। ये क्या है? ट्वीजर है, और कैसा ट्वीजर है? हीटेड ट्वीजर है। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब है, और इसी के साथ आपकी क्लास यहीं समाप्त होती है। धन्यवाद।